Welcome back दोस्तों, क्या हाल है आप सबका। मैं उम्मीद करता हूं कि यार आप सब खैरियत से होंगे। तो शाहरुख भाई बस कर दो यार, डर जाएगी इंडस्ट्री मेरी जान, क्या कर रहे हो। मतलब कि shahrukh khan अपने रिकॉर्ड बीट कर रहे हैं, अपने रिकॉर्ड बीट करके बताना चाह रहे हैं कि भाई कोई है ही नहीं टक्कर का। <laughs> यार भाई साहब क्या कर रहे हो यार। <laughs> तो खैर दोस्तों, मैं इतना ही बोलूंगा ये सब देखने के बाद कि भाई shahrukh khan आगे बढ़े, हम आपके साथ हैं। रिकॉर्ड्स आप बनाएं, रिकॉर्ड्स को बताना हमारा काम, रिकॉर्ड्स क्रिएट करना पब्लिक का काम। तो अभी क्या हुआ डे 3 के अंदर, यानी कि कल सैटरडे के अंदर टोटल कलेक्शन कितनी आई कंप्लीट बताता हूं, लेकिन बताने से पहले वीडियो को लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो आइए जानते हैं। तो सबसे पहले कल डे 3 के अंदर सैटरडे की ऑफिशियल कलेक्शन अभी तक कितनी आ चुकी हैं पहले वो देख लेते हैं। यानी कि मल्टीप्लेक्स जो चेन्स हैं पीवीआर, आइनॉक्स, सिनेपोलिस, उनसे ऑफिशियल कल डे 3 में कितनी कलेक्शन आ चुकी है जरा वो देख लेते हैं। तो पीवीआर प्लस आइनॉक्स इन दोनों ने डे 3 कल सैटरडे से ऑफिशियल कलेक्शन की है 25.75 करोड़ रुपीस की, साइनपोलिस ने की है 6.75 करोड़ की, और टोटल हो जाता है 32.50 करोड़। और ये 32.50 करोड़ कमाने के बाद जवान नंबर 1 फिल्म बन चुकी है जिसकी एक दिन में नेशनल चेन से इतनी कलेक्शन आई है। जो इससे पहला रिकॉर्ड है गाइस वो था पठान का रिपब्लिक डे पे, जिस दिन पठान का डे 2 था 68 करोड़ हिंदी से कलेक्शन आई थी। उस दिन guys national chains PVR, INOX, Cinepolis ने लगभग 32.30 करोड़ की कलेक्शन की थी। यस, पठान के टाइम डे 2 पे 32.30 करोड़। लेकिन इधर जवान ने अपने डे 3 यानी कि कल सैटरडे पे, एक ओवरऑल हम देखें तो एक नॉर्मल डे था ना भाई, ना ही कोई इवेंट था ना ही कोई छुट्टी, मतलब छुट्टी तो एक ओवरऑल जो हमारी छुट्टी होती है वो छुट्टी होती है, लेकिन कोई ऐसा नहीं कि भाई साहब नेशनल हॉलीडे हो, नहीं। उसके बाद भी आया 32.50 करोड़। This is the record मेरी जान। अगर मैं गाइस आपको जवान की ही बताऊं तो जवान, मैंने क्या बोला स्टार्ट में कि shahrukh khan अपनी ही रिकॉर्ड बीट कर रहे हैं। डे 1 में नेशनल चेन्स पीवीआर, आइनॉक्स, सिनेपोलिस से ऑफिशियल कलेक्शन आई 29.96 करोड़, डे 2 में आई 22.75 करोड़ एंड डे 3 में आया 32.50 करोड़। लेकिन एक बात अभी भी बता दूं, असली गेम आज होगी संडे पे, लेकिन संडे को बाद में देखेंगे। तो खैर दोस्तों, जवान अभी स्टार्टिंग में ही रिकॉर्ड क्रिएट कर चुकी है।
उसके अलावा मूवी मैक्स 1.14 करोड़ एंड मिराज सिनेमा 2.40 करोड़ की कल डे 3 में ऑफिशियल कलेक्शन हो चुकी हैं। नाउ हम मूव करते हैं कि भाई हिंदी, तमिल, तेलुगु से कितना आने वाला है कल सैटरडे की ऑफिशियल कलेक्शन। तो सबसे पहले मैं आपको सिर्फ हिंदी की ऑक्यूपेंसी बताऊंगा, तमिल और तेलुगु की आपको खुद ही समझ आ जाएगी। हिंदी में कल डे 3 पे सैटरडे पे मॉर्निंग में ऑक्यूपेंसी थी 39% मेरा भाई, आफ्टरनून में चली गई 60%, उससे ऑलमोस्ट डबल। इवनिंग में हो गई 71% और नाइट में हो गई 81%। और गाइज ओवरऑल ये बनी 62%। और मैं आपको क्या बोलता हूं कि अगर ओवरऑल ऑक्यूपेंसी 25% हो तो वो मूवी अच्छी कलेक्शन करती है। और jawan की कितनी है? 62% मेरा भाई। तो अभी इस ऑक्यूपेंसी के बाद गाइस जो jawan की डे 3 की हिंदी कलेक्शन का अर्ली एस्टिमेट आया है वो रात तक था 62 से 65 करोड़ रुपीस, कि 62 से 65 करोड़ हिंदी से ये कलेक्शन करने वाली है, लेकिन अभी वो बढ़ के 66 करोड़ रुपए हो चुका है। यस, अभी जो हमें गाइस ऑफिशियल नंबर्स देखने को मिलेंगे कुछ घंटे बाद डे 3 के, वो कम से कम 66 करोड़ होंगे या उसके आसपास होंगे, ज्यादा हो सकते हैं लेकिन कम का कोई चांस नहीं है। अब 66 करोड़ अगर तो आता है तो फिर वही बात, shahrukh khan अपने रिकॉर्ड बीट कर रहे हैं। मतलब jawan की डे 1 की ऑफिशियल कलेक्शन हिंदी से कितनी थी? 65.50 करोड़। एंड अगर आज 66 मतलब कल डे 3 की ऑफिशियल कलेक्शन 66 आती है तो jawan का डे 3 बिगर होगा डे 1 से। भाई क्या यार कमाल है भाई। तमिल से 5 करोड़, तेलुगु से अर्ली एस्टिमेट गिरा है और 4 करोड़ पे चला गया है। अब गाइस 66 प्लस 5 प्लस 4 ये हो जाता है 75। मतलब कि गाइस कल डे 3 की आपको ऑफिशियल कलेक्शन 75 करोड़ नेट देखने को मिलने वाली है। ये ग्रॉस बनती है 90 करोड़ रुपीस। लेकिन सवाल ये है ओवरसीज में क्या होने वाला है। तो ओवरसीज की मैं आपको तबाही बताता हूं, आप लोग एक बार हिल जाएंगे, लिटरली लिटरली हिल जाएंगे। गाइस डे 1 के अंदर यूएसए प्लस कनाडा के अंदर jawan ने डे 1 में ऑफिशियल कलेक्शन की थी 1.36 million US dollars, 1.36 million US dollars. Day 2 के अंदर jawan ने ऑफिशियल कलेक्शन की 1.76 million US dollars and day 3 यानी कि कल सैटरडे पे 1.30 मिलियन यूएस डॉलर्स की खाली एडवांस बुकिंग हुई है। ओ मेरी जान, this is the craze भाई साहब। मतलब Jawan day 1 1.36 million, day 2 1.76 million and day 3 1.30 million की तो खाली एडवांस बुकिंग थी।
तो उसके बाद होने क्या वाला है, तो क्या होने वाला है मैं आपको वो भी बता दूं। तो नॉर्थ अमेरिका के अंदर अभी ये जो मैं आपको न्यूज देने लगा हूं ये नॉर्थ अमेरिका के अंदर शाम के 7 बजे की है, एग्जैक्टली शाम के 7 बजे की है। जब नॉर्थ अमेरिका में शाम के 7 बज रहे हैं तो इंडिया में I think so 7:30 बज रहे होंगे, मे बी कुछ ऐसा ही है, अगर नहीं तो देख लीजिएगा। लेकिन नॉर्थ अमेरिका में शाम के 7 बजे तक जवान की ऑफिशियल कलेक्शन हो चुकी थी 2.26 million US dollars, 2.26 million US dollars, और स्टिल कुछ आवर्स बचे हैं। तो भाई हिस्ट्री क्रिएट होने जा रही है डे 3 पे, हिस्ट्री क्रिएट होने जा रही है यूएसए कनाडा से। मैं आपको बता दूं पठान की डे 1 की कलेक्शन आई थी, पठान डे 1 में उसने कमाए थे 1.5 मिलियन डॉलर्स जो कि बने थे लगभग 14.5 करोड़ रुपए। और अभी तो ये 2.26 मिलियन डॉलर्स पे चल रही है। अगर मैं इसको इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करूं तो ये कहीं ना कहीं गाइस 20 करोड़ के आसपास बनते हैं। तो इतना तो क्लियर कट है कि भाई बहुत बड़ी बॉक्स ऑफिस कलेक्शन आने वाली है डे 3 की ओवरसीज से। अब गाइस अगर मैं आपको बताऊं तो डे 1 में जवान ने ओवरसीज से कमाया 39 करोड़, डे 2 में कमाया 46 करोड़, तो डे 3 में 50 करोड़ इजीली आना चाहिए। लेकिन मैं अपनी प्रिडिक्शन कम रखूंगा, मैं लूंगा 45 करोड़। हाँ 50 आ गया तो फिर तो एक बाप लेवल सीन हो जाएगा, लेकिन 50 करोड़ की बजाय अगर 45 करोड़ भी आता है तो this is history. अगर अब 45 करोड़ को मैं आपको बताऊं तो 75 करोड़ इंडिया से नेट कलेक्शन, ग्रॉस बनेगी 90 करोड़ ऑलमोस्ट, और ओवरसीज का 45 करोड़, तो ये बन जाता है लगभग 135 टू 140। मतलब जवान 135 से 140 करोड़ डेफिनेटली करने वाली है। और डेफिनेटली जवान का डे 3 ग्रेटर है डे 1 से, मतलब जवान ने डे 3 में जितनी ऑफिशियल कलेक्शन करनी है वो डे 1 से भी ज्यादा होगी। और उसके साथ आप एक चीज और भी ऐड कर लें कि जवान की डे 4 की जितनी कलेक्शन होगी वो जवान के प्रीवियस सारों दिनों से ज्यादा होगी। ना डे 1 का मुकाबला, ना डे 2, ना डे 3, कुछ भी नहीं थे, डे 4 में तबाही होगी। तो गाइस ये जवान की डे 3 की यानी कि कल के सैटरडे की टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन थी, इसी के आसपास आपको देखने को मिलने वाला है। सो now Jawan day 1 लगभग 129 crore world wide gross, day 2 लगभग 110 करोड़। सो now day 3 मुझे उम्मीद है कि भाई साहब 135 करोड़ तो कंफर्म है, उससे ऊपर कितना होने वाला है वो देखना इंपॉर्टेंट होगा। बाकी गाइस आज डे 4 पे क्या चल रहा है इस पे मैं एक थोड़ी देर बाद वीडियो अपलोड करूंगा, ऑलमोस्ट 11:30 या 12 बजे तक आपको दूंगा कि आज डे 4 संडे पे क्या सीन है, क्या मैच की वजह से पाक वर्सेस इंडिया के मैच की वजह से कोई इफेक्ट पड़ा या नहीं, मतलब सब हम देखने वाले हैं। लेकिन फिलहाल के लिए इतना ही। होप्स आपको वीडियो पसंद आई, अगर तो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और अगली आने वाली वीडियो में thanks for watching.